हेलो एवरीवन, इस वीडियो का टॉपिक है hydraulic system में कंट्रोल सेगमेंट। तो इस वीडियो में कंट्रोल सेगमेंट क्या होता है और इसमें कितने टाइप के कंट्रोल सेगमेंट होते हैं इस वीडियो में देखेंगे। तो कंट्रोल सेगमेंट बेसिकली जिससे हम किसी सर्किट में या hydraulic system में या न्यूमेटिक सिस्टम में उसका Pressure, फोर्स, रोटेशन ये सब जो हम कंट्रोल करते हैं, जिसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है, उसको कंट्रोल सेगमेंट बोलते हैं। तो कंट्रोल सेगमेंट बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, direction control valve, pressure control valve, flow control valve. तो ये कंट्रोल कंट्रोल सेगमेंट के अंदर ये सब आते हैं। तो पहला है Direction control valve. तो Direction control valve का जो रिक्वायरमेंट कब होता है, तो Direction control valve का रिक्वायरमेंट होता है सिस्टम को या अपना एक्चुएटर जो होता है या पंप होता है उसको स्टार्ट, स्टॉप या Direction चेंज करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो एक्चुएटर जो रहेगा उसमें हमको या, या अगर उसको स्टार्ट करना है या उसको स्टॉप करना है या उसका Direction अगर ओपन पोजीशन है तो क्लोज करना है और क्लोज पोजीशन है तो उसको ओपन करना है, तो उसके लिए हम Direction control valve का उपयोग करेंगे। कैसे करेंगे? Direction control valve के थ्रू हम फ्लूइड का जो Flow होता है, जो फ्लूइड का Direction होता है, वो हम उसको चेंज करेंगे। तो चेंज करने से या तो सिलेंडर क्या होगा, या तो ओपन पोजीशन में जाएगा या तो क्लोज पोजीशन में जाएगा, ये यानी कि लीनियर पोजीशन में अगर सिलेंडर है तो। और अगर कोई hydraulic या hydraulic मोटर लगा हुआ है तो वो उसका उसका रिजल्ट क्या मिलेगा, यानी कि या तो वो क्लॉकवाइज घूमेगा या तो एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, या तो वो स्टेबल रहेगा, एक रुका हुआ रहेगा स्टॉप कंडीशन में। तो ये फिगर में ये है Direction control valve, या शॉर्ट में इसको डीसी वाल्व भी कहते हैं। इसके थ्रू अपना Direction चेंज होता है या तो स्टॉप होता है। अगला है Pressure control valve. तो Pressure control valve का रिक्वायरमेंट कब होता है? Pressure control valve का रिक्वायरमेंट होता है किसी सिस्टम में Pressure का लेवल मेंटेन करने के लिए। तो Pressure का लेवल मेंटेन करने से हमको जो रिक्वायर आउटपुट फोर्स जो होता है वो कंटिन्यू मिलते रहेगा, या आपको जितनी अमाउंट में चाहिए वो मिलेगा। और अगर मोटर है, मोटर है तो टॉर्क के रूप में हमको आउटपुट मिलेगा, और अगर एक्चुएटर है तो फोर्स के रूप में उसका आउटपुट मिलेगा। तो ये Pressure control valve फिगर में दिखा हुआ।
और अगला है Flow control valve. तो Flow control valve का रिक्वायरमेंट कब होता है? अगर हमको लिक्विड का या जो भी फ्लूइड का हमको Flow का क्वांटिटी हमको अगर डिसाइड करना है कि हमको डिसाइडेड यानी कि हमको तय मात्रा में हमको Flow करना है, तो उसके लिए हमको Flow control valve का यूज करेंगे। तो Flow control valve का यूज क्यों करेंगे? Flow कंट्रोल का वाल्व यूज करने से अगर सिलेंडर है यानी एक्चुएटर है तो हमको उसका वेलोसिटी डिसाइड हो जाएगा Flow कंट्रोल सेट करने से, और अगर मोटर है तो यानी कि आरपीएम होगा, यानी कि उसका स्पीड सेट होगा। तो इसके लिए हमको Flow control valve का यूज करते हैं। तो ये है फिगर में Flow control valve. तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। थैंक।